Hello friends, good afternoon. दोस्तों मैं सुरेंद्र सिंह JEN ACADEMY से लाइव, JEN ACADEMY के इस लाइव प्लेटफॉर्म पर दोस्तों आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। जैसा कि सभी लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, गुड आफ्टरनून सौरभ। तो दोस्तों एक बार जो भी आप लोग हमारा लाइव सेशन देख रहे हैं, प्लीज एक जितने भी आपके आईटीआई के ग्रुप, जितने भी आपके फ्रेंड्स लोग, एक बार आप प्लीज शेयर कर दीजिए, क्योंकि दोस्तों आज हम थोड़ा ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे और जो एग्जाम पेपर था उसको कंप्लीट आज सॉल्यूशन कंप्लीट कर देंगे दोस्तों। तो एक बार आप सभी लोग जो लाइव सेशन देख रहे हैं दोस्तों, इसको शेयर कर दो, लाइक कर दो, और कौन-कौन आ गए एक बार कमेंट करके बता भी दो कि कौन-कौन लाइव है। RT world box good afternoon sir, UP से। अच्छा UP. Mahendra Kumar Meghwal good afternoon. Exam player good afternoon. दोस्तों आंसर आज आप सभी को जल्दी देने हैं क्योंकि क्वेश्चन है ज़्यादा, ठीक है। तो जो हमारा टाइमिंग होता है वन ओवर का, उस-, उसी में क्वेश्चन आज ज़्यादा करेंगे। Ankit M R S C, hello Ankit, good afternoon. दोस्तों जो नए बच्चे नए जुड़े हैं, हमारा टेलीग्राम ग्रुप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल गया है, एक बार आप जाके ज्वाइन करें। दोस्तों जो जो ऑनलाइन है एक बार कंप्लीट जो हमारा लाइव सेशन देख रहे हैं एक बार आप लाइक कर दें, क्योंकि अभी तक लाइक का ऑप्शन आया नहीं है किसी की तरफ से। सीता राम राम सर जी, राम राम। तो दोस्तों क्लास स्टार्ट करते हैं, आशा करता हूं सभी लोग आ गए होंगे। तो दोस्तों आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो फर्स्ट क्वेश्चन है 61 नंबर का। 61 नंबर का क्वेश्चन क्या कहता है दोस्तों, सबसे पहले पढ़ो और हाथों हाथ आंसर दो। मैंने आपको कल भी समाया था कहाँ निकली है इंस्ट्रक्टर की भर्ती। देखो इंस्ट्रक्टर की भर्ती अभी छत्तीसगढ़ में आई हुई है, RAC की 2 पोस्ट है, लेकिन अदर कन-, अदर स्टेट वाले नॉट एलिजिबल, ठीक है। अभी हाल ही में कुछ जुलाई अगस्त तक अपने राजस्थान में भी आने वाली है, पूरी पूरी उम्मीद है। बल्लू चौधरी डी, दोस्तों आंसर स्टार्ट करो, जो लोग देख रहे हैं कि प्लीज देखो लाइक अभी तक किसी ने नहीं किया है तो एक बार सभी से रिक्वेस्ट है लाइक करें। एग्जाम प्लेयर डी, शाबाश। महेंद्र कुमार डी, बहुत बढ़िया। देखो सब्सटेंस यूज्ड ए एंटीफ्रीज, आप लोगों को पता है कि एंटीफ्रीज के रूप में क्या हम केरोसिन का यूज करेंगे? नहीं करेंगे दोस्तों। क्या हम एयर का यूज करेंगे? नहीं करेंगे। क्या ऑयल का यूज करेंगे? नहीं करेंगे। तो किसका करते हैं हम दोस्तों? ग्लिसरीन का करते हैं। अब एंटीफ्रीज क्या होते हैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, जो भी हमारा सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट, ये जो क्वेश्चन है वो क्या होता है हमारा रेफ्रिजरेंट से है। किससे है दोस्तों? रेफ्रिजरेंट टॉपिक से है। तो रेफ्रिजरेंट में जो हम सेकेंडरी रेफ्रिजरेंट होते हैं हमारे, उसमें कुछ ऐसे पदार्थों का भी हम यूज में करते हैं जो क्या होते हैं दोस्तों, एब्जॉर्बेंट होते हैं। अंकित राणा डी। विनय सर जी मेरी पीडब्ल्यूडी में जॉब लग गई और एचआर इंस्ट्रक्टर में भी हो गया। बहुत बढ़िया सीता जी, बहुत बढ़िया, बधाई हो आपको। B R R S C mechanic D. तो राइट आंसर हमारा दोस्तों डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 62। सभी लोग देख पा रहे होंगे दोस्तों, रेफ्रिजरेंट केसिंग ओजोन डिप्लेशन इज, मतलब ओजोन परत को जो नुकसान पहुंचाने वाला जो रेफ्रिजरेंट होता है दोस्तों वो कौन सा होता है? आंसर दीजिए सभी लोग फटाफट कि ओजोन परत को कौन सा रेफ्रिजरेंट दोस्तों नुकसान पहुंचाता है? क्या सीएफसी पहुंचाता है, क्या SO2, क्या अमोनिया, क्या HC? RT workshop C, exam player C, Mahendra ji C, CFC, बहुत बढ़िया। क्योंकि सीएफसी एक ऐसा रेफ्रिजरेंट है दोस्तों जो हमारे ओजोन परत को क्या करता है, नुकसान पहुंचाता है। जो छिद्र होने के जो कारण है दोस्तों वो क्या है? अंकित के भी बहुत बढ़िया आंसर सी। क्या SO2 हो सकता है? SO2 दोस्तों नहीं हो सकता। अब इसी के साथ में SO2 की बात करें तो आर सात सौ चौसठ कई बार दोस्तों पूछा जाता है। आर सात सौ चौसठ क्या होता है? SO2 होता है। अमोनिया क्या होता है दोस्तों? आर सात सौ सत्रह होता है। इसके बॉइलिंग फ्रीजिंग के सबके याद होना चाहिए। एच सी का मतलब क्या होता है? हाइड्रोकार्बन होता है। कुछ जगह दोस्तों इसको हेलो कार्बन भी माना जाता है, लेकिन दोनों जब एक साथ होते हैं ना तो काफी विकट स्थिति खड़ी हो जाती है उसको समझने में। सीएफसी का मतलब क्लोरोफ्लोरो कार्बन। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 63। 63 कह रहा है कि जो भी हमारे हेलाइट टॉर्च होते हैं लीक डिटेक्शन में काफी सहायक होते हैं, उनका उपयोग हम किसके लिए करते हैं बताइए। बताइए दोस्तों, लीकेज चेक करने के लिए हेलाइट टॉर्च कौन से प्रशीतकों के लिए उपयोग किया जाता है? आंसर क्वेश्चन पढ़िए, आंसर दीजिए। एग्जाम प्लेयर क्लोरोफ्लोरोकार्बन, बहुत बढ़िया।
देखो मैं ये आपको दावा देता हूं, ये जो अपने सौ क्वेश्चन हुए हैं ना, ये सौ क्वेश्चन मैंने वो चूज करे हैं जो कोई सा भी ऑल इंडिया का एग्जाम हो उन सब में दोस्तों एक या दो क्वेश्चन तो जरूर पूछते हैं। कुछ लोग सोचते हैं कि हम सौ क्वेश्चन, एक क्वेश्चन के लिए सौ क्वेश्चन क्यों पढ़े, तो दोस्तों मैं ये कहता हूं यदि दो सौ क्वेश्चन भी पढ़ने पड़ रहे हैं ना आपको एक क्वेश्चन के लिए, तो कोई बुरा नहीं है, पचास क्वेश्चन आएंगे, दस हजार क्वेश्चन में आपके पचास क्वेश्चन क्लियर हो जाएंगे। तो मतलब थोड़ा सोच अच्छा रखो। Exam player C, halo carbon refrigerant, Bihar RAC mechanic B, बहुत बढ़िया। देखो आप सभी को पता है जो भी हमारे हेलाइट टॉर्च होते हैं, क्या होते हैं दोस्तों, हेलाइट टॉर्च का उपयोग हम कौन से रेफ्रिजरेंट के समूह के लिए करते हैं, फ्रियोन ग्रुप समूह के रेफ्रिजरेंट के लिए हम लीकेज की जांच करने के लिए दोस्तों किसका यूज करेंगे, हेलाइट टॉर्च का उपयोग करते हैं। लेकिन हेलाइट जो हमारे फ्रियोन ग्रुप के रेफ्रिजरेंट आते हैं दोस्तों, हेलो कार्बन में आते हैं, तो इसीलिए इसका जो राइट आंसर होगा वो बी होगा। क्या इनऑर्गेनिक रेफ्रिजरेंट होगा दोस्तों? नहीं होगा। हाइड्रोकार्बन रेफ्रिजरेंट नहीं होगा दोस्तों। क्या <coughs> सॉरी, क्या नॉन ऑफ दीज होगा? नहीं होगा। राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? बी होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौसठ, sixty four, which one is a azeotropy refrigerant. बताइए निम्न में से कौन सा एक एजियोट्रॉपी रेफ्रिजरेंट है। आंसर दीजिए सभी लोग जो देख रहे हैं कि कौन सा रेफ्रिजरेंट है। क्या आर दो सौ नब्बे, क्या आर छह सौ, क्या आर पांच सौ दो, क्या आर एक सौ चौदह ए? बताइए दोस्तों। एजियोट्रॉपी रेफ्रिजरेंट क्या होते हैं? जब हम किसी दो रेफ्रिजरेंट को एक निश्चित अनुपात में मिला के किसी एक रेफ्रिजरेंट का दोस्तों निर्माण करते हैं, वही हमारे क्या कहलाते हैं, एजियोट्रॉपी रेफ्रिजरेंट कहलाते हैं। Ankit C, Ankit C, exam player C, R T C, R पांच सौ दो, बिल्कुल बहुत बढ़िया। आर पांच सौ दो होता है वो हमारा क्या होता है दोस्तों, एजियोट्रॉपी रेफ्रिजरेंट होता है। इसी के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर है 65, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। बताइए केमिकल फॉर्मूला ऑफ आर एक सौ चौदह ए, इसका आंसर दीजिए। आपके पास पेन कॉपी होंगे साथ में, तो जल्दी से सॉल्यूशन निकालिए। इसका आंसर क्या है दोस्तों बताइए। सी एच सी एल एफ टू सी सी एल, बताइए दोस्तों क्या आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 65, आर एक सौ चौंतीस ए का, सॉरी आर एक सौ चौदह का रासायनिक नाम बताना दोस्तों, केमिकल फॉर्मूला बताना है। आंसर दीजिए सभी लोग जल्दी से निकाल के पेन कॉपी ले और हाथों हाथ निकालो, निकालो दोस्तों आंसर, आंसर निकालो। बिहार RAC मैकेनिक सी, मैं कहता हूं बिहार वाले भाई यदि मैं सी आंसर हटा दूं तो क्या होगा?
आरटी बी, देखो तुक्के वाली बात नहीं चलेगी। एग्जाम प्लेयर बी, सही, सही आंसर बताइए, सही आंसर क्या है? अंकित बी, यार सही आंसर किसी का आ ही नहीं रहा है अभी तक। भाइयों सही आंसर किसी का नहीं है। देखो जो भी आंसर दे रहे हैं, चौसठ में बी सौरभ सैनी कह रहा है, sorry Bihar R S C C R T B B B. भाई बी की कॉपी क्यों कर रहे हो? एक भैंस पानी में गिरेगी तो सब थोड़ी गिरेंगे। बताओ राइट आंसर क्या होगा इसका? सौरभ सैनी ए भी नहीं होगा, बी भी नहीं होगा। बताओ दोस्तों क्या आंसर होगा इसका? एग्जाम प्लेयर्स चार fluorine item two carbon three hydrogen. हाँ तो भाई जब यहाँ तक आप पहुँच ही गए हो तो दिक्कत क्या आ रही है? आपने कहा दो कार्बन, कितने? दो कार्बन। आपने कहा चार फ्लोरीन, बचेंगे जो क्या होंगे भाई? तीन हाइड्रोजन कैसे आएँगे भाई? भाई तीन हाइड्रोजन कैसे आएँगे बताओ? अब आया आरटी ने मतलब जवाब निकाल दिया। राइट आंसर क्या होगा दोस्तों हमारा? डी होगा। ठीक है, क्योंकि जो लास्ट में जो बचते हैं ना हमारे, क्या बचते हैं? क्लोरीन बचते हैं। इसी के साथ में हम या तो देखो इनको एक साथ भी लिख सकते हैं, क्वेश्चन एक साथ होता तो हम क्या करते, एक साथ करते, लेकिन क्वेश्चन ने क्या किया दोस्तों, अलग अलग ग्रुप में दिया है, तो घबराने की बात नहीं है। हमारे पास क्या होगा, C C L two F, sorry C L एक होगा इसमें, इसका कर देंगे सी सी एल एफ टू, इसका भी कर देंगे सी सी एल एफ टू। तो ये हमारा क्या होगा दोस्तों, आंसर आ जाएगा। इसमें मतलब आप लोगों ने, काफी लोगों ने गलत दिया, तो दोस्तों गलत नहीं होना चाहिए, वही अपना प्लस एक माइनस एक प्लस माइनस जीरो फॉर्मूला लगाओ और निकालो। ठीक है, चलो कोई नहीं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों question number 66, in a retrofitting process are bar is generally replaced. काफी बार पूछा जाता है हर एग्जाम में, बताइए बताइए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 6।
In retrofitting process R बारह इज जनरली रिप्लेस्ड। बताइए दोस्तों आर टी का आंसर है सी, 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 बिल्कुल बहुत बढ़िया, क्योंकि आप सबको पता है जो आर बारह रेफ्रिजरेंट है ना दोस्तों, उसको किसमें बदला गया, आर एक सौ चौंतीस ए में बदला गया था। ठीक है, इसी के साथ आर एक सौ चौंतीस ए के बॉइलिंग पॉइंट, फ्रीजिंग पॉइंट, कौन सा ऑयल हम यूज में लेते हैं, उन सब के बारे में दोस्तों चर्चा होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों। सबका आंसर बिल्कुल सही आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 66 7 नंबर का, a good refrigerant should have, मतलब जो हमारे अच्छे रेफ्रिजरेंट होंगे वो निम्न गुण धर्म का पालन करते हैं। बताओ किसका पालन करते हैं दोस्तों, बताओ किसका पालन करते हैं, आंसर दीजिए सभी। 67 में B, high latent heat, high specific heat, low thermal conductivity, low dielectric strength. Saurabh B, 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 बहुत बढ़िया। देखो दोस्तों आपको सबको पता है कि जब हम रेफ्रिजरेंट की प्रॉपर्टीज पढ़ते हैं ना, सबसे ज्यादा चर्चित में रहने वाला गुण होता है हमारा हाई लेटेंट हीट। तो दोस्तों हाई लेटेंट हीट क्या होगा, इसका सही आंसर होगा क्या हाई स्पेसिफिक हीट होगा? नहीं होगा। क्या लो थर्मल कंडक्टिविटी होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। क्या हाई लो डिलाइट्रिक स्ट्रेंथ होना चाहिए? नहीं होना चाहिए। वो हमारा क्या होना चाहिए, हाई होना चाहिए, लो हाई थर्मल कंडक्टिविटी होना चाहिए। तो ये चीज पता होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बात करेंगे 68, component of a car AC system. बताइए दोस्तों कार एसी का जो कंपोनेंट अवयव है, compressor, gear box, magnetic clutch, कौन कौन सा है बताइए, आंसर दीजिए सभी लोग, आंसर दीजिए सभी लोग। आंसर क्या होगा दोस्तों इसका? सौरभ कह रहा है कि आप सभी में से बीआरसी का फॉर्म किस किस ने फिल किया है। देख सौरभ, ये जो जानकारी है ना आपको, जो हमारा Telegram Group है उसमें आप, क्योंकि उसमें जितने भी बच्चे हैं सारे मतलब तैयारी करने वाले हैं, तो ये चीज मेंशन आप उसमें करो तो अच्छा रिप्लाई मिलेगा आपको वहीं पे। बिल्कुल सी डी आंसर किसने दिया है, आरटी, बिल्कुल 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 सही बात है, सौरभ डी। दोस्तों आपको पता है कि जो भी हमारे कार एसी सिस्टम होते हैं उसमें कंप्रेसर कार एसी का पार्ट होगा, मैग्नेटिक क्लच पार्ट होगा, लेकिन गियर बॉक्स हमारे कार का पार्ट है, कार के एसी का पार्ट नहीं है। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, डी होगा। ठीक है, इसी के साथ बात करते हैं 69 number question, pick up the wrong statement inverter AC. बताइए दोस्तों इन्वर्टर एसी का निम्न में से कौन सा कथन गलत है?
बताइए दोस्तों कौन सा कथन गलत है स्प्लिट एसी का इन्वर्टर टाइप? आंसर दीजिए सभी दोस्तों। इन्वर्टर टाइप स्प्लिट एसी के किस गलत कथन का चयन कीजिए। क्या कंप्रेसर परिवर्तनशील गति पर चलता है? इंग्लिश में पढ़ो, compressor run and variable speed, consumes less power rate part load, voltage stabiliser is always required, not suitable for overload capacity. मैं फिर कह देता हूं दोस्तों, गलत पूछ रहा है ये, सही कोई नहीं बताएगा, गलत बताना है। Mahendra Kumar A, compressor run very, अरे भाई ये तो सही कथन है, गलत कथन पूछना है महेंद्र की गलत कथन बताना, ये तो सही कथन है कि इसका जो कंप्रेसर होता है वेरिएबल स्पीड पे चलता है, तो ये तो इसका आंसर हो ही नहीं सकता। आरटी कह रहा है C answer, voltage stabiliser is always required. Saurabh कह रहा है D, not suitable for overload capacity. दोस्तों आप सभी को पता है कि जो हमारे इन्वर्टर ओसी होते हैं ना दोस्तों, उनको ये स्टेबलाइजर की रिक्वायरमेंट हमेशा नहीं होती है। स्टेबलाइजर की रिक्वायर्ड कहाँ होती है? जहां पे हमारा वोल्टेज का फ्रिक्शन होता है, जहां पे वोल्टेज कम आते हैं, उस स्थिति में हमें स्टेबलाइजर की आवश्यकता होती है। ये कोई नियम नहीं है कि एसी के साथ हम स्टेबलाइजर ही लगाएं दोस्तों। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों इसका? सी होगा। इसने गलत कथन पूछा है, सत्य कथन नहीं पूछा है। सत्य पूछता तो हम इन सब चीजों का जिक्र करते। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 70। जैसा कि आप लोग सभी देख रहे हैं दोस्तों, compressor of a car AC system is driven by, बताइए कंप्रेसर कार एसी सिस्टम, एक कार एसी में सिस्टम में जो कंप्रेसर किससे चलाया जाता है बताइए दोस्तों, बताइए। कंप्रेसर में जो हमारा कार एसी होता है उसमें कंप्रेसर किससे चलता है? क्या इलेक्ट्रिक मोटर से चलेगा, क्या कार इंजन से, क्या कार व्हील से, क्या बैटरी से, किससे चलेगा दोस्तों बताओ। 70 में B car engine, Mahendra Kumar B, Ballu Chaudhary B, B, Saurabh B. बहुत बढ़िया। देखो आप सभी को पता है कि जो भी हमारे कार एसी, ट्रक एसी जो भी होते हैं, बस एसी वगैरह, वो सब किससे चलते हैं दोस्तों? हमारे कार के जो इंजन होते हैं ना, इंजन के द्वारा ही चलते हैं। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों? बी होगा। सभी का आंसर सही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे ना दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 71। 71 नंबर जो क्वेश्चन पूछा गया डक्ट से रिलेटेड है। डक्ट किसके बने होते हैं? गैल्वेनाइज्ड आयरन के होते हैं, एल्यूमिनियम के होते हैं, फाइबर ग्लास के होते हैं। बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या होगा? क्या टिन के भी बना सकते हैं क्या अपन डक्ट? बताइए दोस्तों आंसर क्या होगा? डक्ट बनाई जाती है R A C D, R T world box D, उपरोक्त सभी, महेंद्र कुमार डी। बिल्कुल देखो सबको पता है कि जो भी हमारे डक्ट होती है जीआई सीट, फाइबर ग्लास या एल्यूमिनियम की हम बनाते हैं, तो ये चीज सबको पता होना चाहिए। राइट आंसर दोस्तों डी होगा। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, 72 नंबर का क्वेश्चन है। बताइए एक आयताकार डक्ट में आयताकार अनुप्रस्थ काट का एस्पेक्ट अनुपात होता है, aspect ratio of the rectangular cross section of the rectangular duct. बताइए दोस्तों क्या अनुपात होता है डक्ट का? जो आयताकार डक्ट होती है वो क्या अनुपात होता है? डिफरेंस होता है, सम होता है, अनुपात होता है, क्या होता है? देखो पहली चीज ये क्या पूछ रहा है, रेशियो, तो इस रेशियो को जरूर पकड़ लेना। रेशियो का आंसर हमें रेशियो में देना है, जोड़ बाकी गुणा भाग में नहीं देना है। बताइए दोस्तों आंसर क्या होगा इसका? आंसर दीजिए आरटी वर्ल्ड बॉक्स सी और Bihar RAC mechanic C, Ballu Chaudhary C, Mahendra Kumar D, Mahendra Kumar ji D नहीं होगा। दोस्तों आप सभी को पता है कि जो भी हमारे आयताकार लंब डक्ट होती है ना, जब हम उनका अनुपात ज्ञात करते हैं तो अनुपात किस प्रकार से ज्ञात करेंगे भाई? लंबी साइड एवं छोटी साइड का अनुपात लिया जाता है हमेशा। जो लंबी साइड होगी, जो छोटी साइड होती है, उसी का क्या करते हैं हम अनुपात लेते हैं। इंग्लिश में ratio of the longer side and the shorter side. तो ये आपको याद रखना है, काफी इंपॉर्टेंट है। समझ नहीं आया सर क्वेश्चन? भाई क्वेश्चन ये कह रहा है जो हमारे आयताकार लंबाई आयताकार डक्ट होती है, क्या होती है? डक्ट होती है। इस डक्ट में जो हम जो एरिया लेते हैं कि जो अनुप्रस्थ काट लेंगे वो किस रेशियो पे लेंगे। भाई कुछ रेशियो होता है, जब हम इनको बनाते हैं तो एक रेशियो होता है, उस रेशियो के अकॉर्डिंग इसको बनाया जाता है। तो जो अनुप्रस्थ वो पूछना चाह रहा है कि वो क्रॉस सेक्शन क्या लेंगे कि जिससे क्या हो इसका अनुपात होता है वो क्या होता है, क्वेश्चन ये पूछना चाह रहा है। तो इसका जो क्वेश्चन होता है वो क्या होता है, पहले तो हम क्या करेंगे लंबाई का अनुपात और छोटी साइड का अनुपात लेके ही क्या करेंगे, इसको अनुपात डिफाइन करेंगे। ठीक है, तो ये क्वेश्चन काफी बार पूछा जाता है हर एग्जाम में। जो इसका राइट आंसर होता है वो यही होता है, ratio of the longer side and the small side, जो भी हमारी छोटी साइड होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 73। 73 कह रहा है advantage of split AC compare to window AC, कि आप तुलना करो स्प्लिट एसी की विंडो एसी में कि क्या है क्या नहीं है। तो विंडो एसी की तुलना में स्प्लिट एसी का लाभ होता है, बता दीजिए दोस्तों राइट आंसर क्या होगा, बताइए दोस्तों राइट आंसर क्या होगा। आरटीडी उपरोक्त सभी, ताजा हवा, कम कीमत, कम शोर का स्तर। भाई एक बात बताओ, विंडो एसी की तुलना में स्प्लिट एसी का लाभ, विंडो एसी हम 1.5 टन की बात करें 25,000, 20 से 25,000 के बीच में आ जाती है। लेकिन इसी पे हम स्प्लिट की बात करें, स्प्लिट एसी की बात करें, आप कम से कम 30,000 की तो मान के चलो, 30 से लेके 40,000 की आती है। ठीक है, तो ये कम कीमत का ऑप्शन तो दोस्तों हटा दो। ताजा हवा, भाई ताजा हवा देता है क्या हमारा? हम्म, भाई ताजा हवा तो आती नहीं है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होता है वो यही होता है, जो हमारे स्प्लिट एसी होते हैं वो क्या करते हैं, शोर को काफी कम करते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 74। क्वेश्चन नंबर 74 कह रहा है कि flooded evaporator has to be fitted with, जो हमारे फ्लोडेड एवोपरेटर होते हैं ना उनके साथ में क्या-क्या फिट होता है दोस्तों, बताइए। बताइए दोस्तों क्या-क्या फिट होता है। क्या एक्यूमुलेटर फिट होता है, क्या फ्लोट वाल, क्या लिक्विड एमुलेटर, क्या all of these? Right answer क्या होगा?
बल्लू चौधरी बी। बल्लू चौधरी यदि क्वेश्चन ऐसे पूछता ना कि फ्लोटेड एवोपरेटर के साथ में हम कौन से एक्सपेंशन वाल्व का यूज करते हैं, तब हमारा आंसर होता फ्लोट वाल्व। या फिर ऐसे पूछता फ्लोट जो हमारे फ्लोटेड एवोपरेटर होते हैं उनके अंत में हम कौन से किसको लगाया जाता है, तब वो होता उसका float valve. Exam player D, RAC mechanic B. आपकी बात सही है। देखो फ्लोटेड एवोपरेटर के साथ में दोस्तों हम फ्लोटेड फ्लोट वाल्व का यूज करते हैं, लेकिन इसके साथ में दोस्तों और भी हम किसी चीज का यूज करते हैं। जैसे बात करें एक्यूमुलेटर का भी यूज कर, करेंगे, फ्लोट वाल्व का भी करेंगे, और जो हमारे लिक्विड एलिमिनेटर होते हैं दोस्तों इसका भी हम यूज करते हैं। ठीक है, तो राइट आंसर होगा दोस्तों हमारा डी होगा। क्या होगा? डी होगा। तो ये चीज आपको जब समझ में आएगी जब आप लोग एक्सपेंशन वाल्व पढ़ोगे, जब फ्लोट वाल्व के बारे में आप कंप्लीट चर्चा देखोगे ना, अंदर कहाँ एलिमेंट लगे होते हैं, कहाँ हमारा फ्लोट वाल्व होगा, कहाँ लिक्विड एलिमिनेटर होगा, कहाँ एक्यूमुलेटर होगा, वो सब चीज दोस्तों आपको वहीं पता लगेगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 75। सभी बता दीजिए स्क्रू कंप्रेसर का उपयोग हम कहाँ करते हैं, बताइए बताइए दोस्तों। स्क्रू कंप्रेसर का उपयोग domestic refrigerator, water cooler, window air conditioning, central air conditioning, बताइए दोस्तों कहाँ यूज होता है इनका। Ballu Chaudhary D, central air conditioning. 75 D, exam player. M H S all in one D, Saurabh Saini D. बहुत बढ़िया, सभी का आंसर दोस्तों पॉजिटिव है। जो हमारे स्क्रू कंप्रेसर होते हैं ना, उनका उपयोग हम सबसे ज्यादा सेंट्रल एयर कंडीशनिंग में करते हैं। अंकित, अंकित कुमार राणा, बहुत बढ़िया, डी आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 76, generally expansion device used for domestic refrigerator. ऐसा कोई एग्जाम नहीं है दोस्तों, उस एग्जाम में इसका जिक्र नहीं होता हो। तो बताओ सभी लोग किसका यूज करते हैं हम डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर में एक्सपेंशन वाल्व के रूप में दोस्तों, बताइए आंसर।
बताइए दोस्तों, आंसर दीजिए सभी लोग। और मैं फिर कह रहा हूं, जो हमारा इस लाइव सेशन को देख रहे हैं दोस्तों, प्लीज एक बार लाइक करें, शेयर करें, बहुत जरूरी है, क्योंकि जो भी rac के स्टूडेंट है दोस्तों उनको सबको पता लगे। Exam player B capillary tube, बिल्कुल सबका आंसर सही है दोस्तों, क्योंकि कैपिलरी ट्यूब का उपयोग तीन टन से कम के लिए हम किसका यूज करते हैं, कैपिलरी ट्यूब का उपयोग करते हैं। तो ये भी क्वेश्चन डीएमआरसी में दोस्तों पूछा गया था। जब हम डीएमआरसी का सॉल्यूशन करवाएंगे तो आपको डीएमआरसी का भी बताएंगे क्वेश्चन, ठीक है। राइट आंसर दोस्तों बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, the compressor used in domestic refrigerator. ये भी दोस्तों वो क्वेश्चन है जो परंपरा निभाते हुए आ रहा है आजकल, हर एग्जाम में परंपरा को निभाता है ये क्वेश्चन। वो परंपरा क्या है, इसका आंसर क्या है दोस्तों बताइए। क्या सेंट्रीफ्यूगल कंप्रेसर का उपयोग हम डोमेस्टिक में करते हैं, क्या एक्सल टाइप का करेंगे या हर्मेटिकली सील्ड रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर या फिर सेमी सील्ड एक्सल टाइप का करेंगे? दोस्तों आंसर दीजिए सभी लोग। Exam player C, hermetically sealed compressor, Ballu Chaudhary C. RT world box भाई कह रहा है डी आंसर होगा, semi sealed axle type. Mahendra ji कह रहे हैं सी। तो दोस्तों जब सी का वोट ज्यादा है तो ये हमें भी पता है कि जो डोमेस्टिक में हम sealed type hermetically reciprocating compressor का उपयोग करते हैं। राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, सी होगा, ठीक है, आरटी डी नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद बात करेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर 78, कैपेसिटी ऑफ अ डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर। बता दीजिए सभी लोग और जल्दी से दे दीजिए दोस्तों इसका answer. Capacity of domestic refrigerator क्या होती है बताइए। क्या दो टन होगी, क्या पांच टन होगी, क्या दस टन होगी, क्या पॉइंट टू टन होगी दोस्तों बताइए, आंसर दीजिए। बिहार rac सी। दोस्तों जी दीजिए आंसर फटाफट। कैपेसिटी ऑफ डोमेस्टिक रेफ्रिजरेटर बताइए दोस्तों। बल्लू चौधरी ए 0.2 टन, बिल्कुल सही बात है, क्योंकि देखो आप लोगों को पता होगा कई बार 0.2 आ जाए या 0.1 आ जाए या 0.3 टन आ जाए, ठीक है। तो इसका ध्यान रखना, जब तीनों एक साथ भी आ जाएगा ना तो हम क्या करेंगे, पॉइंट वन वाले को फर्स्ट नंबर रखेंगे, इसको सेकंड रखेंगे, इसको थर्ड रखेंगे, ठीक है। जब दो आ जाए पॉइंट वन पॉइंट थ्री तो भी हम पॉइंट वन को सपोर्ट करेंगे। तो ये चीजें होती है काफी जरूरी।
ठीक है, और ऐसी कोई बात नहीं कि आपका इनसे सामना नहीं होगा। आप लोग जब Paper Analysis करोगे तो आपको मैं कई क्वेश्चन ऐसे दिखाऊंगा जो आप खुद कंफ्यूज होगे कि सर इसके आंसर तो तीन होने चाहिए लेकिन डी क्यों हो रहा है। ठीक है, तो कई बार क्या होती है दोस्तों, इसमें डिपार्टमेंट की भी गलती होती है, आंसर हमारा बी होता है लेकिन उसको क्या करते हैं वो गलत मान बैठते हैं दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 79। 79 जो नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, बता दीजिए इन रेफ्रिजरेशन मशीन में क्या होता है, उष्मा से रिलेटेड उष्मा क्या ज्यादा ग्रहण करती है या ज्यादा रिजेक्ट करती है, किससे क्या है, आंसर दीजिए दोस्तों। ऑप्शन मैं आपको बोल के बताता हूं, heat rejected in more than heat absorb, अर्थात हीट एब्जॉर्ब, एब्जॉर्ब करने की तुलना में हीट रिजेक्ट क्या करता है दोस्तों, अधिक करता है। अंकित कह रहा है A, heat rejected is more than heat absorb. बिल्कुल देखो सभी का आंसर सही है, क्योंकि जो हमारा वीसीआर सिस्टम होता है उसमें क्या होता है, हीट एब्जॉर्बर की तुलना में हीट रिजेक्ट क्या होती है दोस्तों, ज्यादा होती है। कारण क्या है, देखो इवोपोरेटर की हीट क्या होता है दोस्तों, इवोपोरेटर की हीट, और साथ में जब इवोपोरेटर की हीट, ठीक है, कंप्रेसर की हीट, जब दोनों हीट मिलेगी रिजेक्ट कौन करेगा, कंडेंसर करेगा। कौन करेगा दोस्तों, कंडेंसर करेगा। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए, कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 80 है दोस्तों, द सीओपी ऑफ रेफ्रिजरेटर, बता दीजिए जो रेफ्रिजरेटर होते हैं उनका सीओपी क्या होता है दोस्तों। भाई रेफ्रिजरेटर का सीओपी क्या होता है बताइए सभी लोग। क्या रिड्यूस इन विंटर, क्या increase in winter, remain same in winter and summer, increase in summer, बता दीजिए सभी आंसर। देखो ये भी पूछा जाता है गर्मियों की, गर्मी व सर्दियों की तुलना में अपेक्षा कर जो हमारे रेफ्रिजरेटर, जो रेफ्रिजरेशन सिस्टम होते हैं वो जो ज्यादा सीओपी कहाँ देंगे, कौन से वातावरण में देंगे, सर्दियों में देंगे या फिर गर्मियों में देंगे। तो क्वेश्चन वही है बी बी बी, अर्थात इंक्रीज इन विंटर। बिल्कुल सर्दियों में क्या होता है दोस्तों, टेम्परेचर काफी कम होता है, जिसके कारण हमारे रेफ्रिजरेटर की सीओपी क्या हो जाती है दोस्तों, बढ़ जाती है। सीओपी का पूरा नाम कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस होता है। इनके क्वेश्चन भी करवाएंगे क्योंकि सीओपी से दोस्तों काफी क्वेश्चन पूछे जाते हैं और क्वेश्चन वही करवाएंगे जो हर एग्जाम पूछती है। वैसे तो सीओपी के जब बीटेक लेवल की बात करें तो दोस्तों काफी ज्यादा मतलब हार्ड क्वेश्चन होते हैं, वो क्वेश्चन हमारे डाले नहीं जाते हैं। जो मोस्टली डाले जाते हैं वो बेसिक में ही डाले जाते हैं, कुछ एक आध अपवाद में भी डाल दिए जाते हैं। उनकी सबकी चर्चा दोस्तों हम कुछ आने वाले समय में करेंगे, ठीक है। इसी के साथ हम 81 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, द बैंक of tube at the back of the domestic refrigerator. ये भी क्वेश्चन दोस्तों परंपरा चला के निभाता आ रहा है, ये परंपरा चलती रहेगी क्वेश्चनों की, रुकेगी नहीं। तो आंसर दे दीजिए, घरेलू रेफ्रिजरेटर के जो पीछे हमारे एक ट्यूब लगी होती है उसे हम क्या कहते हैं, क्या कहते हैं दोस्तों बता दीजिए सभी लोग। क्या हम इनको क्या कहेंगे? 81 में B answer condenser tube. Ankit ji B, exam player B, R T B, बहुत बढ़िया। देखो जो राइट आंसर होगा वो बी होगा, क्योंकि आपको पता है कि जो भी हमारे रेफ्रिजरेटर होते हैं उसमें एयर कूल्ड कंडेंसर का यूज करते हैं, ठीक है। उसमें जो पीछे की ओर जो आपने ट्यूब्स लगी होती है हमारी क्या होती है, कंडेंसर ट्यूब होती है। सबका आंसर बिल्कुल सही है दोस्तों, बहुत बढ़िया। बस ऐसे फटाफट आंसर देते जाओ और तुम्हारी प्रैक्टिस को मतलब आगे बढ़ाते जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one is not a compressor of single door refrigerator. बताइए कि निम्न में से कौन सा एक सिंगल डोर रेफ्रिजरेटर का अपव्यय नहीं है, बताइए दोस्तों। Ballu Chaudhary D, exam player D. दोस्तों आप सभी का आंसर बिल्कुल सही आ रहा है, क्योंकि ये फर्नेस होता है ना, ये हमारे रेफ्रिजरेटर से रिलेटेड नहीं होता है, जबकि कंप्रेसर होगा, ड्रायर होगा, लेकिन बाष्पित्र भी होगा, लेकिन ये फर्नेस दोस्तों नहीं होगा। तो इसका राइट आंसर इसने नहीं पूछा है, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, नहीं का चुनाव करेंगे। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों हमारा, डी होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो दोस्तों, commonly used in insulating sorry insulating material for domestic refrigerator, कि जो हमारे घरेलू रेफ्रिजरेटर होते हैं दोस्तों उसमें इंसुलेशन के रूप में हम किसका यूज करते हैं? सभी आंसर दो फटाफट, सभी आंसर दो फटाफट। राइट आंसर क्या होगा? Ballu Chaudhary D, exam player C, अच्छा C, Ballu Chaudhary C, exam player C, Ankit C, आप सबको पता है कि जो भी हमारे घरेलू रेफ्रिजरेटर होंगे, देखो ऑप्शन को काटना सीखो, क्या कोर्क एवं स्टील, क्या स्टील का उपयोग हम इंसुलेशन में करेंगे, नहीं करेंगे, हटाओ। क्या हम ग्लास वूल व तांबा भी मेटल लगाए, इसको भी हटाओ। उपरोक्त में से कोई नहीं भी हटाओ। क्यों हटाएँगे? क्योंकि हमें यहाँ पे दिख रहा है पफ का पूरा नाम पॉलीयूरेथेन फोम, और साथ में ग्लास वूल भी क्या होता है दोस्तों, हमारा एक इंसुलेटिंग मटेरियल भी होता है। दूसरी बात, कभी भी ग्लास वूल को उठाने के लिए कहें ना कि जाके उठा लो डायरेक्ट हाथों से, कभी नहीं उठाना है जब तक हाथों में आप ग्लव्स नहीं पहनो। तो इस पे काफी फोकस रखना है दोस्तों, क्योंकि जो हमारे डक्ट होती थी उनपे हम काफी जगह जो हमारे चिल्लर होते थे, चिल्लर के ऊपर भी हम काफी पहले लगाते थे, पर अब तो क्या सब पफ पे डिपेंड हो गए। ठीक है, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। दूसरी बात दोस्तों, आजकल जो ग्लास वूल का उपयोग है ना कहाँ कर रहे हैं, जो भी हमारी बिल्डिंगें बन रही है ना, उनके दीवारों के बीच में भी दोस्तों ग्लास वूल को डाला जाता है, जिससे क्या हो, गर्मियों में हीट इधर अंदर की ओर दोस्तों प्रभावित नहीं हो। ठीक है, आरटी का भी अच्छा जवाब है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों 84, 84 क्वेश्चन कह रहा है कि if compressor in refrigeration system is running continuously, बता दीजिए कि जो हमारा कंप्रेसर है दोस्तों वो कंटिन्यू चल ही रहा है, बंद ही नहीं हो रहा है, तो क्या डिफेक्टिव हो सकता है। ये जो क्वेश्चन है दोस्तों हमारे प्रैक्टिकल से रिलेटेड होते हैं, वैसे तो थ्योरेटिकल में भी मेंशन होता है, लेकिन ऐसे लिखा हुआ मेंशन नहीं होता। ये चीज कब मिलती है, जब हम आप प्रैक्टिकल करते हैं। तो काफी क्वेश्चन आते हैं ऐसे, आंसर दीजिए सभी लोग। Ballu Chaudhary D thermostat, RT word D. तो आप सभी लोग देख रहे हैं दोस्तों जो डी आंसर आ रहा है वो थर्मोस्टेट का आ रहा है। देखो जब हमारा थर्मोस्टेट डिफेक्ट होता है, डिफेक्टिव होता है, उस स्थिति में क्या होता है, हमारा कंप्रेसर कंटिन्यूसली चलेगा। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है 85 नंबर क्वेश्चन। 85 नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, a customer complaint about less cooling in the refrigerator, the possible reason may be. भाई कोई कस्टमर है आपको फोन करके बोलता है कि हमारे जो एयर कंडीशनर है दोस्तों उसमें क्या हो रहा है, सॉरी रेफ्रिजरेटर है उसमें क्या हो रहा है, ठंडक कम कर रहा है, तो क्या कारण हो सकता है बताइए दोस्तों, क्या कारण हो सकता है? Exam player D, Ballu Chaudhary D. दोस्तों डी आंसर बिल्कुल सही है। क्यों? क्योंकि आप सबको पता है कि रेफ्रिजरेटर को हम जो थर्मोस्टेट की सेटिंग को छेड़ देंगे उस स्थिति में क्या होगा, टेम्परेचर हमारा मेंटेन नहीं होगा, इकाई में रेफ्रिजरेंट चार्ज कम होगा तो भी हमें कूलिंग नहीं मिलेगी। और दरवाजा की सील क्षतिग्रस्त अर्थात जो हमारा गैस गेट है दोस्तों वो क्षतिग्रस्त हो जाएगा, तो उस स्थिति में भी क्या होगा, कूलिंग नहीं होगी। राइट आंसर दोस्तों डी हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे 86। 86 कह रहा है formation of the frost in refrigerator. बता दीजिए रेफ्रिजरेटर में फ्रोस्ट बनने का परिणाम होता है, क्या परिणाम होता है? यदि हमारे इवोपोरेटर पर दोस्तों फ्रोस्टिंग ही फ्रोस्टिंग हो गई तो क्या होगा, क्या कूलिंग होगी या क्या विद्युत की खपत ज्यादा होगी या फिर कोई इफेक्ट नहीं होगा, क्या हीट ट्रांसफर की रेट कम हो जाएगी, क्या हीट ट्रांसफर की रेट बढ़ जाएगी? तो बताइए राइट आंसर क्या है दोस्तों। एग्जाम प्लेयर 86 में B decrease heat transfer, Ballu Chaudhary A increase heat transfer. देखो बल्लू चौधरी, मैं आपको बताना चाहता हूं, ये बात चल रही है रेफ्रिजरेटर की, किसकी? रेफ्रिजरेटर की। और जो हमारे फ्रोस्ट रेफ्रिजरेटर होते हैं ना, ठीक है, frost type refrigerator, single door मान लो, डबल डोर मान लो, सब क्या होते हैं फ्रोस्ट फ्री, ये सब फ्रोस्ट में होते हैं जिसपे बर्फ जम रही है। जिस एवोपोरेटर के ऊपर यदि बर्फ जमती ही रहेगी वो किसका काम करेगी? इंसुलेशन का काम करेगी। क्या इंसुलेशन, जब इंसुलेशन का बर्फ काम कर रही है, क्या हीट का ट्रांसफर बढ़ेगा या घटेगा? आरटी कह रहा है बी, बिल्कुल राइट आंसर दोस्तों बी होगा, क्योंकि डिक्रीज हीट ट्रांसफर होगा। क्योंकि हीट ट्रांसफर कैसे होगी दोस्तों, ठंडक नहीं होगी। प्रैक्टिकली आप डबल डोर की जब हमारा हीटर काम नहीं करता है दोस्तों, डिफ्रोस्ट हीटर, उस स्थिति में क्या होता है दोस्तों, कंप्लीट बर्फ हमारे इवेपोरेटर पे जम जाती है और नीचे कूलिंग बिल्कुल भी नहीं होती दोस्तों। वही सेम चीज हमारे सिंगल डोर में होती है, पर सिंगल डोर तो क्या है दोस्तों, मेंटेन कर देता है थोड़ा बहुत टेम्परेचर। इसके बाद बात करेंगे 87 नंबर का क्वेश्चन है दोस्तों, the component which is used to defrost a frost free refrigerator. बता दीजिए कि वह कौन सा अवयव है जो फ्रोस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर को डिफ्रोस्ट करने के लिए काम आता है। बताइए दोस्तों, क्या हम स्क्रू कंप्रेसर की आवश्यकता है, क्या इलेक्ट्रिकल हीटिंग कोइल की आवश्यकता है, क्या थर्मोस्टेटिक एक्सपेंशन वाल्व की आवश्यकता है? राइट आंसर दीजिए सभी। आरटी का जवाब आया है बी, आरटी का जवाब B, electrical B B B, बिल्कुल एग्जाम प्लेयर बी, बल्लू चौधरी का आंसर ए अभी आया नहीं है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर बी होगा। क्यों? क्योंकि जो हमारे इवोपोरेटर होते हैं उसके ऊपर हम क्या लगाते हैं दोस्तों, या तो हीटर लगाएँगे, हीटर नहीं लगाएँगे तो इन कोयलों के साथ में क्या कर देंगे, हम एक हीटर की लाइन डाल देंगे। तो एक हीटिंग एलिमेंट चाहिए ना हमें बर्फ को पिघलाने के लिए, तो हम क्या करेंगे, हीटिंग कोयल का उपयोग करेंगे। तो राइट आंसर दोस्तों बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, question number 88, in which application non frost evaporator is used. भाई देखो, फ्रोस्टिंग टाइप, डिफ्रोस्टिंग टाइप और नॉन फ्रोस्टिंग टाइप।
ठीक है, तो जो नॉन फ्रोस्ट होते हैं ना उन पे क्या होता है दोस्तों, बर्फ नहीं जमती है। अब बर्फ नहीं जमती है, क्या आइसक्रीम के यूज में यूज में लेंगे, क्या आइस मेकिंग में, क्या डीप फ्रीजर में, क्या चॉकलेट में? बताओ दोस्तों कहाँ यूज होगा इनका। दोस्तों आप सबको पता है कि आइसक्रीम में हम यूज में नहीं ले सकते इसको, आइस मेकिंग में नहीं लेंगे, डीप फ्रीजर में नहीं लेंगे, लेकिन चॉकलेट मेकिंग में दोस्तों इनका उपयोग लेंगे, क्योंकि चॉकलेट का जो दोस्तों फ्रीजिंग पॉइंट होता है ना वो काफी कम होता है। किसमें होता है दोस्तों, काफी प्लस में होता है, इन्हें माइनस की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। ठीक है, तो राइट आंसर सबका सही है सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 89 नंबर का, device fitted in water cooler to maintain water level in the tank. बताइए जो वाटर कूलर होता है दोस्तों, उसका जो अंदर टैंक है उस टैंक में पानी के लेवल को मेंटेन करने के लिए हम किसका यूज लेते हैं? आंसर दीजिए सभी। 89 नंबर का आंसर दीजिए सभी। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, और इसी के साथ एक क्वेश्चन आपको एक और बहुत बढ़िया क्वेश्चन बताएँगे दोस्तों। ऑप्शन में आपको बता देता हूं। सबसे पहले बात करेंगे फ्लोट वाल की। किसकी? फ्लोट वाल। फ्लोट वाल क्या काम करता है, इसके बाद चेक वाल, इसके बाद सोलेनाइड वाल, इसके बाद बॉल वाल। बताइए दोस्तों 89 में ए आंसर किसका? Exam player, exam player float valve, बिल्कुल बिल्कुल आर टी ए बिल्कुल। देखो जो फ्लोट वाल होते हैं ना, अरे ये तो सबको पता होता है, जो प्लम्बर वाले हो, हमारे घरों में भी फ्लोट वाल हम टंकियों में लगवाते हैं। आजकल तो कूलर में पानी डालते जोर आते हैं, डायरेक्ट फ्लोट वाल लगाओ, पानी डालने से छुटकारा पाओ। तो इन सब चीजों के लिए हम इसी प्रकार हमारा जो वाटर कूलर होता है उसमें भी फ्लोट वाल काम करता है। जब टैंक का लेवल कम होगा तो पानी भर जाएगा और टैंक पूरा कंप्लीट हो जाएगा एक लेवल में, तो उसी के साथ हमारा पानी इसमें आना बंद हो जाएगा। ठीक है, तो फ्लोट वाल ये राइट आंसर है, exam player A. Next question की बात करो दोस्तों, 90 नंबर का क्वेश्चन है, शीतलक मीनार के द्वारा उष्मा का निष्कासन मुख्यतः होता है। भाई कूलिंग टावर होते हैं ना हमारे, वो किस पे मतलब कार्य करते हैं, हीट का रिजेक्शन करते हैं, बताइए। Float valve water level maintain करके रखता है, बिल्कुल exam player float valve water को मेंटेन करके रखता है, काफी जरूरी भी है। इससे क्या होता है, देखो जब हमारा कोई भी वाटर कूलर ओवरफ्लो होगा तो करंट के भी चांस आ सकते हैं। ठीक है, हमारा जो वाटर कूलर की बॉडी होगी उसके गलने के भी चांस है, तो काफी होता है। 90 में आ रहा है बी आंसर। देखो आंसर आया नहीं है। शीतलक मीनार अर्थात कूलिंग टावर के द्वारा उष्मा का निष्कासन मुख्यतः होता है। देखो जो भी हमारे कूलिंग टावर होते हैं, क्या होते हैं दोस्तों, कूलिंग टावर होते हैं। ये हमारा फैन लगा हुआ है, ठीक है, ये हमारा क्या है, संप है।
ये नोजल है हमारी, ठीक, और ये अंदर क्या लगी होती है, फिन से लगी होती है। क्या लगी होती है दोस्तों, फिन से लगी होती है। तो ये चीज फिगर ऐसे ये जब कूलिंग टावर पढ़ाएँगे तो ओरिजिनल दिखाएँगे, ठीक है। तो राइट आंसर अभी तक डी आया है, एवोपरेशन, बिल्कुल राइट आंसर डी आया। देखो जब कोई भी हम पानी की हीट को निकालते हैं तो जब तक उसका वाष्पन नहीं होगा तो क्या वो हीट लेके उड़ सकता है क्या? नहीं उड़ सकता है। नॉर्मल पानी को हम गर्म रखेंगे ना, वो गर्म ही रखेगा और नेचुरल ही ठंडा होगा। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, कूलिंग टावर का दोस्तों उपयोग करते हैं। जो इसमें जो हमारा पानी ठंडा होता है वो किसके कारण होता है, इवोपोरेशन के कारण होता है। राइट आंसर डी, मिट्टी के गढ़ों में जो पानी ठंडा इवोपोरेशन के कारण, ठीक है। साथ में और बात करें हम जो भी हमारे कूलिंग टावर इवोपोरेशन पे काम सिद्धांत पे कार्य करते हैं ये, ठीक है। हमारे डेजर्ट कूलर भी दोस्तों इसी पे चलते हैं, तो ये चीज पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, question number 91, in which part of package air conditioner supply air mix with return air. बता दीजिए जो हमारे पैकेज एयर एसी होते हैं ना दोस्तों, किस भाग में सप्लाई वायु रिटर्न वायु से मिलती है? भाई ये कोई हमारा पैकेज एसी है, ठीक है। नीचे ही हमारे कंप्रेसर या कंडेंसर लग गए, ठीक है। ये हमारा कोयल सेक्शन हो गया और यहीं पे हमने ब्लोअर लगा दिया, ठीक है। तो बात चल रही है कि पैकेज एयर कंडीशनर के किस भाग में सप्लाई वायु रिटर्न वायु से मिलती है, बताओ। जो रिटर्न वायु आ रही है वो कहां मिलेगी, उसके बारे में ये पूछ रहा है। तो क्या ये डैम्पर पे मिलेगी, क्या ये वायु हैंडलर पे मिलेगी, क्या ब्लोअर पे मिलेगी, या फ्लो स्विच पे मिलेगी? अब हमें इसके लिए दोस्तों डैम्पर का पता होना चाहिए। आर डी कह रहे हैं B air handler, Mahendra Kumar ji कह रहे हैं डी फ्लो स्विच। भाई महेंद्र कुमार जी फ्लो स्विच जो हमारा पानी का लेवल होता है ना, उसको फ्लो को सेंस करता है, ढाई के जी आ रहा है, तीन के जी आ रहा है, वो फ्लो को बताता है, ठीक है। पानी के फ्लो को साथ में ये कंट्रोल भी करता है, कितना कंट्रोल करना है, कितना खोलना है। इसको काट दो, ब्लोअर को भी काट दो, क्योंकि ब्लोअर का काम होता है ठंडी हवा को एक स्थान से दूसरे स्थान पे पहुंचाना। बल्लू चौधरी ए आंसर बिल्कुल बढ़िया है, क्योंकि इसका जो राइट आंसर दोस्तों ये होगा। डैम्पर से तात्पर्य जो भी हमारे डक्ट लगी होगी या फिर जो सामान्य जो ग्रिल होती है ना दोस्तों, उससे डैम्पर कहते हैं। उस डैम्पर पे क्या होगा, सप्लाई एयर भी जा रही है और जो रिटर्न एयर डक्ट भी आ रही है दोस्तों वो भी कहाँ जाएगी, हमारे डैम्पर पे ही आएगी। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए दोस्तों। राइट आंसर क्या होगा इसका, ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The milky white colour of ice is because, बताइए कि बर्फ का दूधिया रंग किसके कारण होता है? आप लोगों ने देखा होगा कि बर्फ सफेद होती है, क्या कारण है बर्फ सफेद होती है? कुछ बर्फ नहीं हो पाती है, कुछ बर्फ के मार पार देख सकते हैं। बताइए दोस्तों, क्या बर्फ में वायु के कारण, क्या बर्फ में कार्बन डाइऑक्साइड के कारण, क्या बर्फ में नमी के कारण, क्या बर्फ की अशुद्धि के कारण? बताइए दोस्तों, राइट आंसर दीजिए सभी लोग।
Exam player A, air in it, बिल्कुल बहुत बढ़िया, क्योंकि आप सभी को पता है कि जो भी हमारे दोस्तों बर्फ होती है, जब हम पानी को जमाते हैं तो उस पानी के साथ में कुछ हवा की मात्रा भी होती है, ठीक है। वो हवा की मात्रा के कारण हमें बर्फ कैसी दिखाई देती है दोस्तों, सफेद कलर की दिखाई देती है। बहुत बढ़िया। आर्टरी भाई सी नहीं होगा, बर्फ में अशुद्धि के कारण नहीं होगा, अशुद्धि हो चाहे नहीं हो, यदि आपने उसमें कुछ मिट्टी के कण भी डाले हैं ना, वो भी क्या होंगे, बर्फ के साथ बिल्कुल इनबिल्ड हो जाएँगे या फिर उसके चिपक जाएँगे। सौरभ कह रहा है ए, बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन है 93। 93 क्वेश्चन कह रहा है which is not a defrosting method. बताइए कौन सी डिफ्रोस्टिंग की युक्ति नहीं है, क्या water defrosting, manual defrosting, reverse cycle defrosting, reducing evaporator temperature. बताइए दोस्तों। भाई निम्न में से नोट को ध्यान रखो, होती है water defrosting, manual defrosting, reverse cycle defrosting तो होती है, लेकिन ये रिड्यूसिंग एवोपरेटर टेम्परेचर भैया डिफ्रोस्टिंग मेथड नहीं होता है। तो राइट आंसर क्या होगा दोस्तों, इसका होगा डी आंसर। क्या होगा, डी आंसर होगा दोस्तों। Exam player D, Ballu Chaudhary D, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट जो बात करेंगे 94 क्वेश्चन की बात होगी दोस्तों। 94 क्वेश्चन क्या कह रहा है, जल्दी से आंसर दीजिए, मैं आपको बोल के बताता हूं। The work of thermostat switch is to, thermostat switch का कार्य क्या है, किसको बंद करता है, किसको चालू करता है दोस्तों, बताइए बताइए दोस्तों। कंप्रेसर की गति को बढ़ाना, कंप्रेसर की गति को कम करना, मोटर की गति को बदलना, कंप्रेसर मोटर को बंद व चालू करना, बताइए। Ballu Chaudhary D, compressor motor को बंद व चालू करना। बिल्कुल सभी का आंसर सही है दोस्तों। जो थर्मोस्टेट होते हैं वो क्या करते हैं, हमारे टेम्परेचर मेंटेन होने पर कंप्रेसर को बंद करेंगे, और जैसे ही रूम का टेम्परेचर दोस्तों ज्यादा होता है तो वायु को सेंस करके, कमरे के तापमान को सेंस करके कंप्रेसर को वापस चालू करना दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 95। 95 क्वेश्चन कह रहा है कि the overload protector in refrigeration unit, बताइए कि जो हमारा ओएलपी होता है ना दोस्तों, वो किसे सुरक्षित रखता है, बताइए। क्या इवोपरेटर को सुरक्षित रखेगा, क्या कंप्रेसर को डैमेज होने से बचाएगा, क्या कंप्रेसर की मोटर की वाइंडिंग को डैमेज होने से बचाएगा, क्या कंप्रेसर के सॉरी कंडेंसर को बचाएगा। दीजिए सभी लोग आंसर दोस्तों, ओनली 5 क्वेश्चन बचे हैं, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। Ballu Chaudhary D, compressor motor की डैमेज होने से बचाएगा।
RT word compressor damage, exam player D. RT भाई देखो, कंप्रेसर को पूरे को डैमेज होने से बच-, बचाने के लिए ओएलपी का यूज नहीं करते हैं। कंप्रेसर की जो वाइंडिंग होती है ना, उसको बचाने के लिए हम किसको यूज में लेते हैं दोस्तों, ओएलपी का यूज करते हैं। और इसी के साथ दोस्तों काफी अच्छा क्वेश्चन अब आया है इतनी देर के, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये है क्वेश्चन बहुत बढ़िया। The ratio of highest and lowest temperature in a refrigeration system is 1.25। जो हमारा हाई टेम्परेचर लो टेम्परेचर का एक अनुपात दिया है वो 1.25 दिया है, और हमें ज्ञात करना दोस्तों सीओपी। जल्दी से आपकी पेन कॉपी उठाइए और जल्दी से दोस्तों सीओपी निकाल के बताइए। बताइए दोस्तों जल्दी से सीओपी, क्या सीओपी होगी इस क्वेश्चन के लिए आपके पास 2 मिनट है, जल्दी से बताइए सीओपी क्या होगी दोस्तों। बताइए दोस्तों, एक रेफ्रिजरेशन सिस्टम में उच्चतम व न्यूनतम तापमान का अनुपात 1.25 है, तो सिस्टम का सीओपी बताइए। बताइए दोस्तों सीओपी। अभी इस क्वेश्चन में तो दोस्तों तुक्के भी नहीं चलेंगे, क्यों? क्योंकि इसका जो आंसर होगा ना वो फिक्स है, वो आंसर ही होगा, उसमें हम किंतु परंतु ऐसा नहीं है एक्सपेंशन वाल की जगह हमने थ्रोटलिंग कर दिया ये कर दिया तो वो तो क्या दोस्तों चल जाते हैं, पर इसमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। R D D, Saurabh Saini D, पिछले वाले का इस वाले का ये, अच्छा ये तो पिछले वाले का है। 96 में डी, एग्जाम प्लेयर ने आंसर निकाला है डी। और किसी का आंसर एग्जाम प्लेयर के अलावा? दोस्तों जो बात चल रही है ना हाईएस्ट एंड लोएस्ट, आपको सबको पता है कि हाई टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं, टी टू कहते हैं, लो टेम्परेचर को हम क्या कहते हैं दोस्तों, टी वन कहते हैं। ये जो रेशियो दे रहा है किसका दे रहा है, हाईएस्ट एंड लोएस्ट, अर्थात टी टू और टी वन का जो रेशियो दे रहा है वो टेम्परेचर का कितना दे रहा है, 1.25 दे रहा है। कितना दे रहा है दोस्तों, 1.25 दे रहा है। नीचे एक मान लेते हैं, और आप सबको पता है सीओपी की बात करें हम, सीओपी क्या होता है दोस्तों, सीओपी टी वन बटा T two minus T one, ठीक है। जब हम सीओपी ये दे रहा है और टी टू का मान हमें 1.25 मिल रहा है, कितना मिल रहा है दोस्तों? 1.25। क्या हम सीओपी बराबर टी वन बटा टी टू वन पॉइंट टू फाइव, अब इसी के साथ में हम टी वन को भी गुना कर देते हैं साथ में टी वन, ठीक है दोस्तों। सीओपी बराबर टी वन बटा, अब आप इसमें से इसमें घटाओगे तो कितना, देखो 1.25 टी वन है तो टी वन घटाना है तो हमारे पास जो बचेगा ना वो कितना बचेगा, 25 टी वन बचेगा दोस्तों, ठीक है। सीओपी बराबर, अब ये पॉइंट पच्चीस टी वन से टी वन कट जाएगा, कितना बचेगा दोस्तों, पॉइंट पच्चीस बचेगा। अब इस पॉइंट पच्चीस को हमारा जो सीओपी का फॉर्मूला होता है इफिशियंसी वाला, वन प्लस वन बटा क्या होता है हमारा, इफिशियंसी होता है। क्या होता है दोस्तों, इफिशियंसी होता है। इसी सीओपी का मान हम इफिशियंसी में रख देते हैं, किसका, पॉइंट पच्चीस को, डबल जीरो कितना कटेगा दोस्तों, चार पर। तो राइट आंसर दोस्तों क्या होगा हमारा, चार आंसर होगा। क्या होगा दोस्तों, चार आंसर होगा। जिनका आंसर चार है वो बिल्कुल सही है, बाकी कुछ लोगों के समझ में नहीं आया होगा। देखो ये समझ में आएगा आराम से, बस जब हम सीओपी के ओनली सीओपी के न्यूमेरिकल करवाऊंगा तो उससे पहले मैं आपको कुछ फंडामेंटल बताऊंगा सीओपी के, बिल्कुल बेसिक में होंगे, बिल्कुल सरल में होंगे। और मैं ये कहता हूं पांच से सात आठ कंप्लीट, इसमें थ्री टेम्परेचर, फोर टेम्परेचर, कई बार इफेक्ट, किलो कैलोरी कुछ भी दे क्वेश्चन में आपको एक परसेंट दिक्कत नहीं आएगी सीओपी में। और आईटीआई बेस पे दोस्तों इतना ही पूछा जाता है, ऐसा नहीं है कि आपको बीटेक का कंप्लीट दे दे, ठीक है। और सबसे ज्यादा जो कम क्वेश्चन कर पाते हैं ना दोस्तों, वो लोग सीओपी में क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से क्वेश्चन को छोड़ना ही पड़ता है। न्यूमेरिकल को इतना भारी नहीं है, बस एक प्रैक्टिस चाहिए आप लोगों को। क्या चाहिए, प्रैक्टिस। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों इसी के साथ, क्वेश्चन नंबर 97, 97 क्वेश्चन कह रहा है at the condenser outlet the state of refrigerant should be. बताइए जो हमारा कंडेंसर का आउटलेट होता है ना दोस्तों, उसमें रेफ्रिजरेंट की क्या अवस्था होती है, क्या liquid, gas, vapour, all of these. बताइए दोस्तों क्या अवस्था होती है, क्या लिक्विड होगा, क्या गैस होगा, क्या वेपर होगा। बात चल रही है कंडेंसर के आउटलेट। वीसीआर सिस्टम सबको आना चाहिए, याद होना चाहिए, माइंड में है ना, सेकंडों में चलना चाहिए। बल्लू चौधरी कह रहा है ए, और आंसर सभी आंसर दीजिए सभी सभी।
तो दोस्तों आप सभी को पता है कि जो भी हमारे कंडेंसर होते हैं उसके आउटलेट पे जो रेफ्रिजरेंट की अवस्था होती है किसमें होती है, लिक्विड में होती है। तो जिनका लिक्विड आंसर है बिल्कुल ए सौरभ का भी सही आंसर है। नेक्स्ट बात करेंगे दोस्तों 98 नंबर क्वेश्चन की, the COP of 5 star rated window AC. बताइए जो हमारे सीओपी होती है ना 5 स्टार रेटेड की, 3 स्टार, 2 स्टार, 1 स्टार, 4 स्टार, दोस्तों इनकी सबकी सीओपी आपको याद होनी चाहिए। इसी के साथ हम 5 स्टार की बात करें क्योंकि सबसे ज्यादा पूछा जाएगा ना, वैसे तो 5 स्टार का ही पूछता है, या तो सिंगल स्टार, 2 स्टार, 3 स्टार, 4 स्टार या 5 स्टार। तो ये चीज आपको पता होना चाहिए क्या क्या होती है। तो दोस्तों इसका जो राइट आंसर होगा वो हमारा 3.4 स्टार होता है। जो भी हमारे 5 स्टार रेटिंग के जो विंडो एसी आते हैं उनका जो सीओपी होता है वो कितना होता है, 3.4 स्टार होता है। तो ये चीज आपको जो याद होनी चाहिए दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, क्वेश्चन नंबर 99। 99 क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, in a multi split AC system, मतलब मल्टी स्प्लिट एसी की बात चल रही है, आउटडोर एक होगा, इंडोर क्या होंगे दोस्तों, काफी होंगे। क्या आपको दिख रहा है more than one indoor unit, more than one cooling tower, one indoor and one indoor unit, one indoor unit. बताइए भाई, जो भी हमारे मल्टी स्प्लिट होते हैं उसके माध्यम से हम कई प्रकार के इंडोर यूनिट को दोस्तों जोड़ सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, क्वेश्चन नंबर है आज का पूरा का पूरा 100। Which of the following refrigerator in now the frost free refrigerator? बताइए जो हमारे फ्रोस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर होते हैं दोस्तों उन्हें हम क्या कहते हैं? क्या single door, double door, triple door, क्या कहेंगे दोस्तों? भाई देखो जब आपको रेफ्रिजरेटर आपने पढ़ा होगा तो उसमें यह भी आता है कि जो फ्रोस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर को सामान्यतः हम क्या कहते हैं, डबल डोर रेफ्रिजरेटर को क्या कहते हैं, फ्रोस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर कहते हैं। राइट आंसर क्या है दोस्तों, बी होगा। क्या होगा, बी होगा। लेकिन एक अपवाद है, क्या है दोस्तों अपवाद? जिस क्वेश्चन में single door, double door, triple door एक साथ आ जाए उस स्थिति में राइट आंसर क्या होगा दोस्तों हमारा, डी होगा। क्या होगा, डी, ऑल ऑफ डी। तो इसका थोड़ा सा ध्यान रखना। अब ये आपको पता है कि जो सिंगल डोर हमारा फ्रोस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर नहीं होता है, लेकिन एग्जामिनर दोस्तों क्या मानता है, उसको फ्रोस्ट फ्री रेफ्रिजरेटर मानता है, ठीक है। तो ये अपवाद पे भी थोड़ा सा आप ध्यान रख के फिर क्वेश्चन को अप्लाई किया करो, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज की क्लास हम यहीं पे एंड करेंगे। बाकी आपका कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं अभी।
ठीक है दोस्तों, कल मिलते हैं, कल थ्योरी की क्लास रखेंगे। थ्योरी में हम कुछ ऐसा टॉपिक पढ़ेंगे दोस्तों, तो उसका जिक्र मतलब एक दो तीन चार पांच क्वेश्चन उससे पूछते हो, और ऑनलाइन दो बजे का जो हम फ्री कोर्स से चला रखे हैं उसमें वही टॉपिक पढ़ाएंगे जो एग्जाम पूछती है। बाकी थ्योरी के लिए तो आपको खुद को पता है कि गारंटी काफी है, ठीक है, तो ऐसी कोई बात नहीं है। एग्जाम प्लेयर थैंक यू। तो आज की क्लास आपको आशा करता हूं सभी को समझ में आई होगी। एक बार कमेंट करके बता दीजिए दोस्तों आपको आज का क्लास कैसा लगा, समझ में आया। बल्कि मैं एक दावा और देता हूं, जितने भी मैं क्वेश्चन करवाता हूं दोस्तों, ये फैक्ट है, कोई ना कोई क्वेश्चन आपके बीआरसी हो, चाहे इंस्ट्रक्टर हो, चाहे डीएसएसबी हो, कोई सा भी एग्जाम हो, क्वेश्चन जरूर मिलेंगे आपको। सर सीओपी पढ़ाना, बिल्कुल देखो मैं बताऊं, सीओपी पढ़ेंगे हम इलेक्ट्रिकल में, जो भी हमारे रेजिस्टेंस कैपेसिटर काफी पूछे जाते हैं, यूनिट्स पूछी जाती है, ठीक है, कई बार एनर्जी पूछी जाती है, उनके सबके बारे में चर्चा करेंगे, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, जब तक के लिए thank you, take care, bye bye, मिलते हैं नेक्स्ट।